इस वीडियो में हम बात करेंगे pondicherry t10 टूर्नामेंट के एक और मुकाबले के बारे में जो खेला जाएगा पीएटी वर्सेस डब्ल्यूआर के बीच में। अगर यहाँ के विकेट के बारे में बात करें तो दोस्तों वैसे तो एक बैलेंस्ड विकेट है, लेकिन जो एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो यहाँ पर बल्लेबाजों को मिल रहा है। कल के दिन दोस्तों तीन मुकाबले हुए थे। पहले मुकाबले में ईएजी की टीम ने पहले बैट करते हुए पिचहत्तर रन बनाए थे, पीछे से एसएमए ने जो मुकाबला है वो चेस करते हुए आठ विकेट से विन कर लिया। दूसरा मुकाबला एक हाई स्कोरिंग गेम हुआ। एवीई की टीम ने पहले बैट करते हुए 138 रन का बड़ा टोटल रखा था, लेकिन पीएटी की टीम ने ये टारगेट है दोस्तों वो 9.4 ओवर में चार विकेट से विन कर लिया। और जो लास्ट मुकाबला हुआ उसमें टीआईटी ने पहले बैट करते हुए नवासी रन बनाए थे, पीछे से डब्ल्यूआर की टीम ने मुकाबला है वो आठ विकेट से विन कर लिया। यानी दोस्तों जो तीन मुकाबले हुए थे तीनों के तीनों मुकाबले हैं वो चेस करने वाली टीम ने विन किए। और एवरेज स्कोर देखें तो लगभग दोस्तों नब्बे से सौ के आसपास का जो एवरेज स्कोर है वो हम यहाँ पे एक्सेप्ट करके चल सकते हैं। बाकी पिच को लेकर, बैटिंग ऑर्डर या प्लेइंग इलेवन को लेकर जो भी अपडेट मुझे मिलेगा वो सबसे पहले आपके साथ शेयर किया जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो इंपॉर्टेंट लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं पीएटी के बारे में। पीएटी ने अपना जो पहला मुकाबला है वो चार विकेट से विन किया था एवीई के खिलाफ। टीम की ओर से सासांक वी और दोस्तों जे डगर दोनों ओपन करने के लिए आए थे। सासांक वी ने टीम को काफ़ी अच्छा स्टार्ट दिया, उनतीस रन बनाए। इनके अलावा दोस्तों जे डागर के बारे में अगर बात करें तो दोस्तों मैं आपको क्लब का रिकॉर्ड कभी भी नहीं बताता, क्योंकि आप देखोगे क्लब के रिकॉर्ड्स हैं दोस्तों वो लोकल मैचेस होते हैं, वहां पर बल्लेबाज बड़े रन बनाते हैं। लास्ट मैच में आप देखोगे जे डगर है दोस्तों वो अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। इनके बाद दोस्तों यहाँ से एस परमेश्वरन आपको नजर आ जाएंगे वन डाउन खेलते हुए। लास्ट मैच में दोस्तों इन्होंने इकतीस रन बैट के साथ बनाए थे, बॉलिंग में दो ओवर कंप्लीट डाले, चौबीस रन खर्च के विकेट हालांकि इनको नहीं मिला। रिसेंट परफॉर्म देखोगे दो हज़ार इक्कीस टी ट्वेंटी की तो वहां पर देखोगे उन्नीस रन एक विकेट, छियालीस रन पांच रन दो विकेट। तो दोस्तों ये बैट और बॉल दोनों में आपको अच्छे पॉइंट्स दिलवा सकते हैं, तो आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन में भी एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। कृष्णा पांड्या नंबर चार पर खेलने के लिए आए थे दोस्तों, अटैकिंग पारी खेली, बावन रन इन्होंने बैट के साथ बनाए, बॉलिंग में भी दो ओवर कंप्लीट डाले, बाईस रन खर्च करके एक विकेट निकाला। तो कृष्णा पांड्या भी बैट और बॉल दोनों में बेस्ट पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन आप बना सकते हैं। नितिन कुमार नंबर पाँच पर खेलने आए थे, जिन्होंने दोस्तों लास्ट मैच के अंदर पांच रनों का योगदान दिया। इनके बाद एन कार्तिकेय ने नंबर छह पर खेलने आए थे, ग्यारह रन पे ये नाबाद रहे। यतीश कुमार है नंबर सात पर खेलने आए थे, एक रन बैट के साथ किया। बॉलिंग में टीम ने इनसे एक ओवर करवाया था जिसमें इन्होंने ग्यारह रन खर्च की और एक विकेट निकाला। इन प्लेयर्स का ओवरऑल कोई रिकॉर्ड्स अवेलेबल नहीं है। इनके बाद वेदांगसन एस है, नंबर आठ पर बैटिंग करने आए थे। बैटिंग से दोस्तों इनसे ज़्यादा उम्मीदें नहीं रहती, लेकिन दोस्तों गेंदबाज काफ़ी ज़बरदस्त हैं। लास्ट मैच में पिटाई हुई थी तो इसका मतलब ये नहीं कि आप इनको दोस्तों हल्के में लेंगे, क्योंकि लास्ट मैच में एक ओवर में इन्होंने बाईस रन खर्च किए, उसके बाद इनको बॉलिंग नहीं मिली। लेकिन जो लास्ट टी ट्वेंटी सीजन था, एक विकेट जीरो विकेट, तीन विकेट जीरो विकेट, दो विकेट, लगभग हर मैच में इन्होंने काफ़ी शानदार गेंदबाजी की थी।
जिनके बाद एन इलागोवन है, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग की, सत्ताईस रन खर्च किए और दोस्तों एक विकेट इन्होंने निकाला। सुब्रमण्यन के हैं, एक ओवर डाला था, अठारह रन खर्च किए, कोई विकेट इनको नहीं मिला। अविनाश बद्रीनाथ है, इन्होंने भी एक ओवर डाला था, तेरह रन खर्च किए और ये भी विकेट लेस रहे। बाकी बेंच के प्लेयर को लेकर अगर कोई भी चेंज वगैरह होगा तो उसकी अपडेट आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम में और टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अभी हम दोस्तों बात करते हैं वॉरियर्स के बारे में। वॉरियर्स भी अपना पहला मुकाबला दोस्तों आठ विकेट से विन करके आए हैं। यश जादव टीम के लिए ओपन करने आए थे, अच्छे बल्लेबाज है दोस्तों, हालांकि लास्ट मैच में सिर्फ सात ही बनाए थे, लेकिन दोस्तों कभी भी आपको ये बड़े इनिंग खेल कर दे सकते हैं। प्रभु भी हैं, प्रभु भी एक एवरेज परफॉर्मर बल्लेबाज हैं, कई बार अच्छी इनिंग खेल जाते हैं, कई बार जल्दी भी आउट हो जाते हैं। लास्ट मैच के अंदर ओपन करते हुए छह रन बनाए थे। इनके बाद पी रतन पर के टीम की ओर से काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर हैं। बैटिंग में दोस्तों इन्होंने छब्बीस रन बनाए थे और बॉलिंग में इन्होंने दो ओवर में बीस रन खर्च करके दो विकेट निकाले। रतन परखे आपके लिए बैट और बॉल दोनों में बिल्कुल बेहतरीन पिक रहेगी। तामीज मानी जी हैं, नंबर चार पर खेलने आए थे दोस्तों, अटैकिंग बल्लेबाजी की थी, पच्चीस रन पे ये नाबाद रहे थे। इससे पहले दोस्तों ये 2020 के अंदर खेले थे, वहां पर इनको ज़्यादा खेलने का मौका नहीं मिला था। प्रेम राजवेलु टीम के कैप्टन नंबर पाँच पर बैटिंग करने आए थे, तेरह रन बनाए, ज़बरदस्त हार्ड हिटर बल्लेबाज है दोस्तों, जब तक क्रीज पे रहेंगे आपको बड़े बड़े हिट देखने को मिलेंगे। लास्ट मैच में हालांकि तेरह ही बनाए थे, लेकिन इनको हल्के में बिल्कुल मत रखिएगा। सेलो नाम का कोई रिकॉर्ड्स वगैरह अवेलेबल नहीं है। सौरभ यादव ने लास्ट मैच में दो ओवर डाले, बीस रन खर्च किए, एक विकेट निकाला। सिया सुब्रमण्यन है दोस्तों, इनको परफॉर्म करने का मौका नहीं मिला। मयंक पांडे हैं, दो ओवर बॉलिंग की, उनतीस रन खर्च किए, एक विकेट इन्होंने निकाला। इनके बाद दोस्तों संथानुर्थी एस हैं, जिन्होंने लास्ट मैच में बेहतरीन गेंदबाजी की, दो ओवर में मात्र छह रन खर्च किए और दोस्तों दो विकेट निकाले। इससे पहले लास्ट टाइम 2020 में खेले थे, वहां पर भी इन्होंने ज़बरदस्त परफॉर्म किया था। पांच मैचेस के अंदर दोस्तों इन्होंने ग्यारह विकेट निकाले थे। सत्या कुमार लास्ट मैच में दो ओवर डाले, सत्रह रन खर्च किए, इनको भी कोई भी विकेट वगैरह नहीं मिला। बेंच के प्लेयर को लेकर जो भी अपडेट आएगा हमेशा की तरह आपको मिलेगा हमारे टेलीग्राम में, और टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं हमारी डेमो टीम के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे विकेट कीपिंग की। विकेट कीपिंग में दोस्तों यहाँ से एन कार्तिकेयन भी एक ठीक ठाक पिक है, लेकिन मैं जाऊंगा अविनाश जादव के साथ, क्योंकि जादव है दोस्तों वो काफ़ी शानदार बल्लेबाज हैं, अच्छा स्टार्ट देते हैं दोस्तों। अगर आप जाना चाहते हैं कार्तिकेयन डी के साथ तो आप इनके साथ भी जा सकते हैं। इनके बाद दोस्तों बैटिंग डिपार्टमेंट में एस परमेश्वरन को मैं ट्राई करूंगा, सासांक वी को रखूंगा और आर प्रेमराज, तीनों दोस्तों काफ़ी बेहतरीन प्लेयर हैं और तीनों के तीनों बिल्कुल सेफ भी रहने वाले हैं। नीचे के ऑप्शन में दोस्तों कोई खास पिक वगैरह नहीं रहेगी। जे डगर हैं दोस्तों, क्लब रिकॉर्ड तो शानदार है, लेकिन लास्ट मैच बिल्कुल बेकार गया था। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में जाएंगे दोस्तों, तामीज मनी है, एक अटैकिंग टाइप का बल्लेबाज है, बॉलिंग वगैरह टीम नहीं करवाती। के पांड्या है, बैटिंग भी शानदार करते हैं और दो ओवर बॉलिंग भी करके देंगे। रतन पर के बैटिंग भी अच्छी करेंगे, दो ओवर बॉलिंग भी करेंगे। सत्तामूर्ति है दोस्तों, बैटिंग से उम्मीदें नहीं रहेगी, लेकिन गेंदबाज काफ़ी ज़बरदस्त है, विकेट टेकर गेंदबाज हैं। तो इन चारों ऑलराउंडर प्लेयर्स को मैं दोस्तों ट्राई करके चलने वाला हूँ।
बॉलिंग डिपार्टमेंट में जाएंगे दोस्तों, एस कुमार हैं, दो ओवर कंप्लीट जरूर डालेंगे, लेकिन लास्ट मैच इतना अच्छा नहीं रहा था और जो लास्ट सीजन था उसमें भी दोस्तों इनको ज़्यादा विकेट नहीं मिले थे, तो मैं सजेस्ट करूंगा आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करके चलना। एम पांडे को मैं रखूंगा, एस यादव को मैं रखने वाला हूं। इसके अलावा दोस्तों नीचे के ऑप्शन में वाई कुमार एक सेफ ऑप्शन है, लास्ट मैच में हालांकि इनसे एक ही ओवर डलवाया था। इनके अलावा दोस्तों अगर आप किसी अदर प्लेयर पे ट्राई करना चाहे तो नितेश्वर के ऊपर आप जा सकते हैं। के विघ्नेश अगर खेलेंगे तो मैं फिर इनको डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई करूंगा। बाकी दोस्तों कोई खास पिक स्मॉल लीग को लेकर नहीं रहेगी। तो अभी के लिए दोस्तों जो आप स्क्रीन पर टीम देख रहे हैं वो हमारी सिर्फ एक डेमो टीम है। जो फाइनल टीम है वो टॉस पे डिपेंड करेगी और टॉस के बाद टीम में जो भी चेंज होगा उसकी अपडेट मिलेगी टेलीग्राम में। टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो लिंक है वो मैंने ऑलरेडी वीडियो के नीचे डाल दिए, जहां से आप क्लिक करके सीधा हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। अगर मैं बात करूं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो दोस्तों के पांड्या और रतनपर के दोनों बेस्ट और बेहतरीन पिक है स्मॉल लीग में, जिनको आप रिवर्स करके भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अगर ग्रैंड लीग के बारे में बात करें दोस्तों तो यहाँ से आप परमेश्वर के साथ जा सकते हैं। आर प्रेमराज को भी आप अपने एक ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टन तो जरूर बना के चल सकते हैं। अगर देखें दोस्तों सत्ता मूर्ति को, तो इनको दोस्तों आप बॉलिंग के दम पर अपनी ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। बाकी दोस्तों मेरे फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन और अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तब तक के लिए उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you friends, all the best.